आज मिलावट और रासायनिक खाद्य एवं रोजमर्रा की चीजों का इस्तेमाल काफी चलन में है, क्योंकि केमिकल युक्त प्रोडक्ट्स सस्ते होते हैं, परंतु इन उत्पादों को इस्तेमाल करने से मनुष्य के शरीर पर दुष्प्रभाव भी उतना ही बड़ा होता है। इसे देखते हुए रोजमर्रा के दैनिक उपयोग की वस्तुओं को केमिकल फ्री निर्माण करके डायरेक्ट सेलिंग पद्धति के जरिए आम जनमानस तक पहुंचाने का बीड़ा दार्जू नाइन इंटरप्राइजेस प्राइवेट लिमिटेड ने उठाया है।
आज लगभग पूरा विश्व रासायनिक उत्पादों की गिरफ्त में आ चुका है, जिसकी वजह से मनुष्य का जीवन काफ़ी संघर्षपूर्ण होता जा रहा है। विशेष तौर पर देखा जाए तो भारत के लोग इसकी गिरफ्त में कुछ ज़्यादा ही नजर आ रहे हैं। कारण जो भी हो, परंतु इसकी वजह से काफ़ी भयंकर रोगों का सामना लोगों को करते देखा जा रहा है। हालाँकि भारत सरकार केमिकल फ्री लाइफ जीने के लिए देशवासियों को जागरूक कर तो रही है, पर वही नाकाफी साबित हो रही है। इसे देखते हुए दार्जू नाइन इंटरप्राइजेस प्राइवेट लिमिटेड ने भारत सरकार द्वारा किए जा रहे प्रयासों के साथ कंधे से कंधा मिलाते हुए भारतवासियों को केमिकल फ्री लाइफ जीने का एक मौका दिया है, जिसके तहत इनके द्वारा बनाए जा रहे केमिकल फ्री उत्पादों की डायरेक्ट सेलिंग की जा रही है, ताकि इन रासायनिक रहित उत्पादों को सीधे कंपनी से आम जनमानस तक पहुंचाया जा सके। ऐसा ही एक जागरूकता कार्यक्रम bhilai में भी आयोजित किया गया, जिसमें इन सभी चीज़ों की जानकारियां लोगों को कराई गई।
मेरा नाम जितेंद्र डागर है, मैं दिल्ली से हूँ और इस समय इस कंपनी को फाउंड किया था दार्जन एंड एंटरप्राइजेस प्राइवेट लिमिटेड, जो काम कर रही है डायरेक्ट सेलिंग के क्षेत्र में केमिकल फ्री प्रोडक्ट्स की अवेयरनेस पे और उनको प्रोवाइड करने में। हमारे पास एक अच्छी खासी रेंज है डेली यूज़ एफएमसीजी प्रोडक्ट्स की जो केमिकल रहित है और केमिकल रहित को और थोड़ा सा डिफाइन करें, शब्द को बोला जाता है हानिकारक केमिकल रहित। तो इंटरनेशनली क्योंकि केमिकल रहित बोला गया था तो उसी नाम से मिशन केमिकल फ्री वर्ल्ड करके हमारी मार्केट में एक पहचान है सर।
इंडिया में कैसे?
इंडिया अच्छी कंट्री है सर, थोड़ा सा अवेयरनेस का इशू रहता है क्योंकि हमारा कंज्यूमर बहुत लंबे टाइम तक सोता रहा। भारत सरकार ने भी कैंपेन चलाया, जागो ग्राहक जागो, तो भारत सरकार अपने स्तर पे जगा रही है सर, हम थोड़ा सा अपने स्तर पे जगा रहे हैं। रिस्पॉन्स लेकिन भारतीयों को अच्छा रहा है। लोगों को जब हमने बताया फैक्ट्स रखे तो हमने देखा कि हिंदुस्तानियों का रुझान अच्छे प्रोडक्ट्स की तरफ है, लेकिन कंपनियाँ बताने का पेन नहीं लेना चाहती थी। तो बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है सर, मैं बोलूँगा अभी तक के पाँच साल के सफ़र में बहुत खुश हैं इस चीज़ से। देखिए सर, वो निजी विषय है, ऐसे बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ रही हैं। एक ब्रेन ड्रेन करके मैंने 97 में डिबेट किया था स्कूल में। 97 से एक विषय है कि हिंदुस्तान के जितने भी अच्छे ब्रेन हैं वो ड्रेन हो जाते हैं, बाहर चले जाते हैं ज़्यादा पैसे की खोज में। लेकिन एक बात बड़ी सीमित है सर, पैसे का भी मानवीय जीवन में एक योगदान है। अगर मैं ये कहूँ कि आप 20 करोड़ रुपए अगर आपके पास जीवन में है दिल्ली जैसे शहर में, आप एक बहुत अच्छी ज़िंदगी जिएंगे, उसके बाद आप 2 लाख करोड़ भी कर लेंगे तो बहुत अंतर नहीं आएगा। हाँ, ये ज़रूर है कि 20 लाख रुपए की ज़िंदगी में और 20 करोड़ के जीवन में तो बहुत अंतर है।
तो ये ज़रूरी नहीं कि हर बार आप प्रॉफिट बनाने के लिए, बूस्ट करने के लिए अपनी अच्छी चीज़ों को, अपनी संपदाओं को बाहर ही दें, तो फिर तो आप अपने देश के प्रति बहुत बेईमान हैं, इसको भी देशद्रोह बोल सकते हैं। अगर आप अपने देश में ही कम प्रॉफिट पे, विदाउट प्रॉफिट तो बात ही नहीं हो रही सर, कम प्रॉफिट पे अगर काम करके सस्टेन करके अपनी कंट्री को सर्व कर सकते हैं तो मेरे ख्याल से वो देशभक्ति वाला ही पार्ट आ जाता है कि आपको पैट्रियट तो नहीं बनते हैं, लेकिन हाँ आपको एक आत्म संतुष्टि मिलती है। तो मेरे लिए भी वो ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ है कि गोरों का गोरो देख लेंगे, परमात्मा देखेगा, प्रकृति देखेगी, उनसे कोई खुंदक नहीं है। लेकिन हाँ हमारे देश को बहुत ज़रूरत है इस समय पे, हमारा पैसा बहुत ड्रेन हो रहा है, ब्रेन ड्रेन हो रहा है, तो कम प्रॉफिट पे ऐसी चीज़ें बढ़ेंगी और कोई तो एग्जाम्पल सेट करेगा सर, इंतज़ार नहीं कर सकते, कोई मसीहा नहीं आएगा तो किसी को तो करना पड़ेगा। तो हम कर रहे हैं छोटा सा गिलहरी प्रयास। आ, वही सर अवेयरनेस, कुछ लोग हमसे पिछले दिनों जुड़े हैं, व्यवसाय के लिए भी जुड़े हैं, तो उनका परिचय मिशन से थोड़ा कम हुआ होगा, थोड़ी जानकारी मेरे माध्यम से ज़्यादा हो जाएगी, तो लोगों में और जागरूकता लेके आना, कुछ फैक्चुअल चीज़ें पेश करना, और जो नए प्रूफ्स हैं वो हम प्रोजेक्टर के माध्यम से हैं, जो डे टू डे मीटिंग से नहीं हो पाता है, तो उसको प्रेषित करना आज है। अभी हम जो कर रहे हैं सर वो hundred percent certified organic spices कर रहे हैं जैविक भारत के माध्यम से, हार्मफुल केमिकल फ्री कॉस्मेटिक्स कर रहे हैं विद ऑर्गेनिक इंग्रेडिएंट्स। अभी हम एक बड़ी अच्छी रेंज जर्मनी से लेके आए हैं क्लीनिंग प्रोडक्ट्स की, जो वातावरण के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। जीरो वेस्ट प्रोडक्ट का हमने स्टार्ट किया, क्योंकि शहर हमारे कचरे के ढेर बनते जा रहे थे, तो बहुत प्रयास है, दूसरे देश कर रहे थे, तो हमने भी अपने माध्यम से क्लीनिंग प्रोडक्ट की रेंज की और स्पोर्ट्स न्यूट्रिशंस वगैरह, वो हमारी रेंजेस हैं सर।
केमिकल युक्त उत्पादों के उपयोग से कितना भयानक प्रभाव इंसान के शरीर पर पड़ता है, ये धीरे धीरे पूरा विश्व जानता जा रहा है, परंतु भारत में जागरूकता की कमी की वजह से ऐसे रासायनिक उत्पाद धड़ल्ले से बेचे जाते देखे रहे हैं और लोग इसे खरीद भी रहे हैं। इन सभी के अंत होने का समय आ गया है, क्योंकि दार्जू नाइन इंटरप्राइजेस प्राइवेट लिमिटेड ने जिसका बीड़ा उठा लिया है। ग्रैंड ACN news के लिए संतोष शर्मा की report.